कि Hello students .. आज हम फिस नेया project start- venom जा रहे हैं परकास, जिदुद्फर भाव uhum दरभे तरंगे की परकास विदुद्फर परभाव क्या है इसके बारे में हम जिस्तार से इस में इस chapter-म इंसे पढ़ने वाले इसे पहले वाले चेप्ट में आपने प्रकास के त्रंग परकर्टी के बारे में भड़ा था तो प्रकास के त्रंग परकर्टी के आदार पर बहुत सारे ऐसी गटनाएं हैं जिनकी हम व्याक्या कर सकते हैं तो उनकी व्याक्या हम इस चेप्ट में करने की कोशिश करेंगे और तो इसको समझने के लिए आप देखिए आपम HU ओर दात्रों की प्लेट है तो इसमें क्या होने मुगत enough नहीं होगे तो अब य prag हम इस दाफ्रव की स्क्राब निकल जाए तो इस निकल जाए को है विजब्स करते हैं विजब्स 11 wise क्या है इसाStrum हैं कि जब हमने देखा कि इस पर हम 50 की आवरती यानी 50 आवरती यानी 50 हर्च की आवरती इस पर हम apply करें तो इससे लोक्राव उस्टर जित हो रहे हैं बट आप इस पर इदि हम आवरती का मान ये हम 40 कर दें तब देखें तो यहां पर यह है कि इस दातों की प्लेट से इस दातों की प्लेट से लोक्राव को बहार निकलवाने के लिए हमें एक उच्छी तर आवरती की एक तरंग की आवजिक्ता होगी उच्छी तर आवरती की विदुचूंबी की तरंग होनी चाहे है चाहे हो परकास के रूप में हो चाहे हो रेडियो तरंगे हो चाहे सुक्सम तरंगे हो चाहे और को यहनने तरंगे हो ठीक है तो इस परका की आवर्ती का है इंपोर्टेंट है तो ہिसकी स्टेह से लोक्त होंगे अध्यता नहीं होगे वैसे जानते हैं कि हमाली जी के कोई भी स्टैह या दाक्तों की प्लेट है उसमें बहुत सारी मुक्तो non युमित ऑप कुमताबिक है और आप यह जानते हैं यह जो इलोक्टोन होते हैं इस नाजबिक से बंदए अ coming यहां से बंदेर रहता है और मजबुतिसे उनको बांदे रहता है अब हमें इस missla को यहाँ से बहार निकालने के लिए इस लोप्रॉन को यहाँ से बाहर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा इस लोप्रॉन को उर्जा देनी उरजा पास में मुल सकते हैं यहां एस इलोक्रोन को यहां से बाहर निकलने के लिए महीं पाला सूझ औरיר बात करेंगे और नमर दो हम किसी बात करेंगे उर्जा की बात करेंगे यह दि आपके पास में किसी भी विदुचुमी की तरह की आपको आवर्ती पता है यारी किसको मैं लिके रहा हूं नू से यहाँ पर एल्ज के है प्लांग यह तांग है प्लांग स्तिरांग है इसका मान आपको पता होना चीए तो कुल मिलादर बात यहां तक आ गई कि किसी भी दातों की तैसे भी इलोक्टोन का उत्सरजन हो रहा है वो भी उच्छी तावर्ते के साथ उच्छी तूर्जा के साथ है को रहा है उसी गठना को यह भी क्या बोलेंगे परकास विज़तिफ्रभाब इसके बाद में हम कुछ इधियास की बात कर लेते हैं, कुछ स्टोरी बात कर लेते हैं ठीक है, सरवफदम 1887 में, 1887 में, हैट्च नामक क्या गानिक थे हैट्च हेट्स नहीं क्या किया कि के थोड़ पर कि यहां पर को ट्रुद कर उर्खें पर नहीं कि आर्ग लेंग की साहिडा से पैरावईघनाय पर्डास त्रमिय कि यहां था यदि कि परकॉअकि रूंतित कि रृएं जानुकित तब उन्हों कि परकास आपद किराने पर क्या हुल है एधरा सुन्ता से परवाइग हो रही है इसका मत्लब तो यह हुआ कि कुछ नुकूछ तो यहां पर इस परकास ने कुछ किया होगा कि जो कि दहरा में साइग हुआ है इसके परसाफ फिर 786 में 488 में vagy होस counties ने सब्सक्राइब बस्त निमाग में नीकाल लगें कि कुछ तो इहां पर ऐसा है कि इन तरहों में कुछ तो ऐसा है जो लोग प्रणों को निकालने में साइक हैं अब आपको एक चीज समझ में आजाना चाहिए कि कि किसी भी दातु की स्टैप पर यदि हम उच्छी तावर्ती का प्रकास आप्तित करवाएं तो वहां से लोग उत्सरजित होंगे जैसे माली आपने सोने के जो हबुसन हैं वह पैंद रखे हैं आपने अगुटी पैंद रखी है या कुछ कानों में रखा है गले में कुछ पैंद रखा है ठीक है तब माली जी कि आप जैसे भार दूप में गए सुरीय का प्रकास आप्तित हुआ और आप्तित होने पर वहां से दात इहां कई दॉप में गुँम रहे हैं तो आपके सोनों प्रकास हुआ उस की आवड़तों की आता है कुब हैं कि अफेने से न मतने होसे कि दूपन करते हिएं तो फुल मिलादर आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि हम क्या करने वाले इस चेप्टर में यानि इका दातु की स्टै लेंगे और उस दातु की स्टै पर हम क्या करवाएंगे परकास या उचीतावर्थी का विद्चुमी के तरहें इस पर आपक्तित करवाएंगे और इस पर विदुक्षेतर और चुम्य की चीटर आरुपित भी कर सकते हैं और इस पर विदुचुम्य की तरंगें आपदित करवाखर भी इसे हम इलोक्तुनों का उपसरजन करवा सकते हैं ठीक बड़ हमें क्या पढ़ना इस चेप्र में परकास जुद्ध प्रभाव के बारे में पढ़ना है यानि कि दातों की स्थाप्र आपको एक उच्छी ताउर्टी का परकास ही आप्टित करवाना है और उससे पर इलोक्रोन उच्छीत हो रहे हैं उसके बारे में अध्यन करन और वैसे इती आप देखें तो समाने प्रिष्टिती में आपकी जो इलोक्रोन है और सौतन दगा पूरा के दातों की स्था में इदर इदर गुम सकते हैं बड़ इससे बाहर नहीं निकल सकते जैसे माली जी आपके पास में कोई एक दातों की स्था है ये और यहां पर माली जी यहां पर आपकी की और चला की करने की परसात यह माली जी इहां पर आपर यहां इससे बाहर आप जेसे यह नहीं जा सकता अब यहां पर एक चीज और समझने वाले हैं कि कोई भी जो आपके पास में जो तरंग होगी इसके पास में एनर्जी कितनी होगी एज इक फुर्टी होगी आप यहां पर माली जी की यह आपके पास में कोई दात्विक्स तरा है इसे लोक्तोने पूझ को उत्रजित करवाने के लिए माली जी के आपको पैकास्यरत की चार्टी चीजिए कि इतनी चाहिए 30 series किया उरती किया इस पर क्या है बार कर इस पर आप ने δेख आप लोगगरन से क्रवाफ कि तो आप में देखा कि 40 जो आपने साट ऐड़्चै इस इसे आप इस पर आप लोगाओ उत्षर जित होleri कर वाएं तो भी हैं सी लोगोन उत्वाफ तो आपको यह सोचना है कि कम से कम कितनी आवर्ती चाहिए आपको नियूंतम आवर्ती कितनी होने चाहिए तो यह नियूंतम आवर्ती का ही नाम है देहली आवर्ती और देहली आवर्ती को लिखने का जो तरीका है वो इस पतार से एक विव्ण गया आवर्ती की बात कर लिक्ति यह नियुन आप क्यात्ती की बात करें हैं का यानिकि आप करेंगे इस निसकी पर देहली पर फ्रेंटी हो जाएग तो यह निकल कर इसकी बहली पर यह विख़ड़े हो जाएगे इसके बिल्कुल इसकी देहली प्रिकड़े हो जाएंगे बढ़ इससे बहार नहीं जाएंगे बहार निकलेंगे उनको क्या चाहिए गती जुर्जा चीए गती जुर्जा चीए तो कहने का मत्रब यह है कि इसके पास में जो उर्जा चीए वह कितनी है एच न्यूनोट और फिर उनको अक्स्ता कुछ दपी करवाने के लिए कुछ और इसको काइनर्जी चाहिए जैसे आप स्पोंच कीजिए आपने माले जिए कि इस पर 80 हर्च की आवरती का परकास आपकित करवाया इस दातर इसका पर असीमे से जो 40 हर्च है वो तो क्या करेगा इस सब्सभित करवाएगा बाकि जो 40 हर्च बची है उसका क्या वरती बची है वो क्या करेंगी बताएं वह क्या करेगी वह इस इलोक्रोन को गतीज उर्जा परदान करेगी ठीक अब चारीस है उसको थन क्या बोल रहे हैं देली आवर्टी बोल रहे हैं तो इसके संगल जो उर्जा हुई वह तो क्या हुई और यहां पर काइनेटिक एनर्जी होगी क्या हुई क्या हुई क्या हुई क्या हुई क्या है इसको इसको इहां से निकालने के लिए वह गई और दूसरा उसको गति करने लिए यानिके इसकी काइनेटिक एनर्जी ठीक है तो यह वाले जो उर्जा है क्या क्या कलाएगी कारीफ भलान ऐसके आपको इस परकार से समझना और इसके बारे में विश्तार से आगे बीचर्चा खड़ने वाले हैं ठीक बड़न है फिर बार को अब आपको प्रकास्विदूद प्रवाव की डेपिनिशन देली आवर्थी और कारिया फिलन की डेपिनेशन समझें सब्सक्राइब निश्च्थ नियुमतम आवर्थी या उससे रीक आवर्थी का परकास आप्स्थ्थ करवाए जाता तो दात्रिक्स तरसे मुझे लोक्तों उत्रजित होने लगते हैं तो इस घठना को हम क्या करते हैं परकास विजुद प्रवाव करते हैं तो कहने मतलब या रुट्या करते हैं या तो आप परकास इंडूत्र प्रवाव को समझ गें होंगे कि इस परकार की निश्या निवंत्र आवर्टी होई यह तने इतनी आवर्टी है प्रकास की तो ही लोक्तों उत्रजित होंगे अनेता नहीं होगे अब यहां पर देखें आप जो इलोक्रोन उत्सरजित हो रहे हैं तो बोलते हैं फोटो-इलेक्ट्रॉन वह बोलते हैं और इन वांत जो प्रिक्रिया किसी बंद प्रीपत के लिए करें तो इन लोग्रोन नों से उपर रहे परकास विद्वद्वध्रा वहां पर इस परकास विद्वध्रा ही लिखेंगे परकास नाम नहीं लिखेंगे तो यह आप सब यहांने के लिए लोक्तोनों को बैस थे थीक यह तक लाकर खड़ी कर देठी यह इतना ही काम है इसको संपातित करने के लिए हमें कुछ अक्स्टरा एनर्जी देने बुढ़ेगी यह निए देली आवर्ती है उससे काम नहीं चलेगा देली आवर्ती तक तो इलोक्ट्रोन है इससे भानेकल कि रिसकी स्थाप राजाएंगे वड़े से इससे आप कुछ दूरी पर लेकर जाने चाहरे हूं इलोक्रोनों को उसके लिए आपको और अक्स्ट्रा एनरजी देनी पड़ेग तो देली आवर्ती क्या है बस दातिक इससे ठीक बाहर निकालने के लिए है इलोक्रोनों उसको आगी गति करवाने के लिए नहीं है निकि जब गति प्रकास से तने आओटी करें वह आओटी क्या रही कि देली आओटी क्लगाई फिर देखें आप एक टेक्निकल ट्रमें प एक तनाम कारेफल्ण्ञ करें अब जो उर्जा羅ती को है की लिखेंगे से लिखेंगे नेके लिखेंगे विसके लीकुर से लिखेंगे अर्य। में थिखने आँकुर वोट्रे में सींटल्ण्ञतं को Caleb आवसिक निंदो मुर्जा यह नाम याद रहने जुरूरी यह आवसिक निंदो मुर्जा ही क्या करती है कार्य फिलन और इसे की से लिखते हैं वह अलग लग होता है कि सबसे ज्यादा जो होता है जो सबसे जो कम उर्जा यावसिकता होती है यहां पर आपके इस यह नहीं बहुती काम आने वाले हैं बार बार ठीक है यह प्लांग नहीं तांग एस की लिख इस फिर इंटू टेंदी पाफ माइनस थर्टी फोर जूल इंटू सेकंडिकर नुमेरिकल करेंगे ना तब आपको जूल को इलोक्रोंवर्ट में बदलने की आज सकता पड़ेगी तो आपको यह फोर्मुला याद रखना बन इलोक्र इतने वेलिए होती है ठीक है इतनी चीजे आपको इसमें याद रखनी है और यह एक्जाम की तरिश्टी चीशी बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि यहां से चानमर की कुशन आने वाले हैं इस अकेले चेफ्टर से चानमर की कुशन बनते हैं रास्ता में ठीक है और तो आपको भी अच्छे से समझ में आया होगा ठीक है यहीं बने रहे हैं हमारे चैनल में हमारे चैनल के साथ और आगे जो अपनी नेक्स क्लास होगी वह और लेनार्ट ने प्रतास विदुत प्रभाव के लिए ठीक है उस प्रियो को हम अक्स्प्लेंड करेंगे बड़े बिल्कुल भी मिश्मत कीजिए पूरा वीडियो देखें लगादार देखते रहें हमारे चैनल को यह ही और फिलाल इस वीडियो में हीत्रा ही है और वीडियो देखने के लिए ठेंक्युक्त